सापला में अभी भाई साब ने भी बताया सभी ने बताया सरकारी स्कूल है एकदम बेकार खस्ता हालत में सरकारी एस्कूल में दवाईया नहीं है, मशीने नहीं है, डॉक्टर नहीं है, सापला के लोगों को रोधक जाना पड़ता है, दिल्ली जाना पड़ता है इलाज करने के लिए और बिजली बहुत महँगी है भहुत सारे power cut लगते हैं लगते हैं आप सब जानते हैं आप सब tax देते हैं जब आप कोई भी समान खरीदने जाते हैं तो उस पे GST लगता है tax लगता है आप tax देते हैं आपका अधिकार बनता है कि सरकार आपको मूल सुविधाएं दे, अच्छी सिक्षा, अच्छा इलाज, अच्छी सडके, पानी, दस साल हो गए, भाजपा सरकार ने क्या दिया आपको, भाजपा सरकार को विकास से कुछ लेना देना नहीं है, आपका केजरिवाल आपके स्कूल ठीक करेंगे, अस्पता स्कूल ठीक करेंगे, बच्चों का भविश्य बनेगा, उन्होंने आपके लिए पांच गैरंटी दी है, पहली गैरंटी, दिल्ली और पंजाब की तरह हैं, घरेलू बिजली फ्री होगी, 24 घंटे बिजली मिलेगी, दूसरी गैरंटी, हर गाउं, हर शहर में महला सरकारी अस्पताल अच्छे होंगे, जहां फ्री और अच्छा इलाज होगा, तीसरी गैरंटी, हर गाउं, हर शहर में सरकारी स्कूलों को शांदार बनाया जाएगा, जहां बहुत अच्छी शिक्षा मिलेगी, गरीबों के बच्चों का भविश्य बढ़ेगा, अच्छा हो चौथी गैरंटी, हर माताओं बहनाओं को हर महीने हजार हजार रुपिया मिलेगा, मिलना चाहिए, चाहिए आपको माताओं और पांचवी गैरंटी, हर भेरोजगार यूवक को रोजगार मिलेगा, इसके इलावा किसानों को, वेपारियों को, खिलाडियों को, बुजुर आपके बेटे ने दिल्ली बदली है, पंजाब बदला है, आप पूछिए दिल्ली के पंजाब के लोगों से कितना सुधार हुआ है वहाँ, अब आपको अपने बेटे को अपना ही घर ठीक करने की जिम्मेदारी देनी है, हम सब मिलकर एक नया हर्याना बनाएंगे.